मेवाद में जो घट्टा हो इसको कैसे देखे रहे हैं एक ही लाइन में जवाब देदू दोजार चौबिसम मोती हटाओ तक अभी देखो कहा कहा क्या क्या होता है बस एक ही लाइन का जवाब है अभी इतने शडंद करे जाएंगे मोती हटाने के लिए यह लोग आई डॉट इंडिया जो बनाया है न उन्हें डॉट डॉट लगा के पूरी इंडिया बस आप समझ लो यह किसी भी हट तक जाएंगे मोधी को अटाने के लिए क्या ही हट तक गिर सकते हैं किसी भी हट तक मोधी हटाओ और देश बचाओ का जो इन नारा लगा रहे है न यह अपने फाइड़ कर रही है कि सत्तादारी पार्टी है सरकार तो तुम्हारी है संबाल लो ना अरे बाइस किसी के घर पे आगा करो के तो अधिक लड़ाई तो लड़ सकते हो ना इसे संदालित है कैसे करता है किसी महले में इस जंगा होजाए महले में एक उसकी यहादियों के घर घुल जाएंगी आला उलादे की हमको उत्रांट करना है अगर आप मुसलिम नहीं हो नहीं हो तो आप काफिरों भटके वे हो दुनिया की सबसे अच्छी मीडिया का मालिक अगर वो मुसलिम नहीं हो काफिर है और भटकी भी है यह अगर और थोड़ी सी सिलाम की पढ़ाई जानना तो यह सारी यह सारे अतंडे समझ आ जा रहेंगे आपको आपको शिर्क किसे कहते हैं मालूम है किसे नहीं मालूम बस तो करेंगे धर्म पर लाई करेंगे अले कोई हटा नहीं पाएगा आपको अधिया जैसा लोग दंगा भढ़ाने के काम करते हैं और से अलभाज बोल रहा है इसको यह नहीं पता कि तू कौन देश में रह रहा कि कितनी तुझत मिल रही हैं यहां तुझे हिंदू और मुसलिम म कि अपने बगवान को मानूं का निया में काफिर हो गिया मकर उनकी कुरान को मनने वालों की मुसल्मानों की किताब कुरान को समान लों का लिखाए कि पुरान में और पांच टैम की नमाज के अंदर ये बोला जाता है क्या यह मोबबत है क्या यह बात मैं में बजातों इस लिए योगी जैसा सरकार चाहिए अप्रानि नेवाद की घटना को ऐक दर्दना घटना है ये साजिस है उन उपद्रवों की जोन से 70 साल तक दंगा फसाद करते आए देश में और आज भी उनके दिमाग में ये है कि तुम्हारी वो 70 साल वाली चाल यहां काम करेगी अब विफल है यहां का आदमी साभी जागरूख हो गया और इन की इन चालों से वाकिब है मेबात की घटना को आप कैसे देख रहे हैं प्रियोजित था यह बिल्कुल प्रियोजित था पहले से हथियार पहले से पत्थर पहले से यह किया गया और फंडेट था यह फंडेट था बाहर से काई पांज साल के लिए एक नियम लागू कर दिया जाई यकई जि को हर पस्तिंबंगर में कांग्रेस की सरकार में शिक्खोцион का का मारेके कांग्रेस की सरकार में जैना कर द कर दा दा हूं कांग्रेस सरकार है इसको मानना पड़ेगा योगी जी को मुक्मंत्री बनाना पड़ेगा आप लोग भाजपाई केवल बिना मतलब बात करते हो सीधा योगी जी बात करते हैं जानबापी भी हमारा मंजीर ममा सब हमारा जीधा आदमी है सीधा फ़रवट बोलते हैं सब हमारे दर लग रहा है कि अखटर साफ को गलत बताने में दर लग रहा है पीड़ेगा जो आप लिए योगी जी के भागता है न भाजपा न आपचा बस योगी जी की सरकार होनी चाहिए और हर ये मोदी जी को नियम मना देना सब्सक्राइब ब्लाइब इस नियुकर नियुकर और रही इंसमें ये हैं कि वह पता नहीं लगाए का जिया जादि अंधर यंदर क्या साजबिश रहा है